महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग, ये ज्योतिर्लिंग 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक है और भगवान shiv को समर्पित है। ये ज्योतिर्लिंग बहुत ही महत्वपूर्ण ज्योतिर्लिंग है और एक ऐसा ज्योत मात्र ज्योतिर्लिंग है जिसका मुख दक्षिण की ओर है। ये ज्योतिर्लिंग अपनी भस्म आरती के लिए बहुत ही प्रसिद्ध है और यहाँ पर महिलाओं का आना वर्जित है। इसके अलावा इस ज्योतिर्लिंग में एक ऐसा मंदिर है जो वर्ष में सिर्फ एक दिन के लिए खोला जाता है। ऐसे 11 फैक्ट्स के साथ हम एक बार फिर से हाजिर हैं Dream Talents की एक और नई एजुकेशनल वीडियो में। और अगर आप shiv भक्त हैं और Mahakal और ujjan के बारे में ऐसे फैक्ट्स के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहिए और जानिए कि ujjan में ऐसा क्या हुआ था कि कालिदास का कनेक्शन ujjan के साथ में है। इसके अलावा ऐसी क्या स्थिति है कि यूनेस्को ने इसको मान्यता दी है और त्रिवेणी संगम का क्या महत्व है ujjan के साथ में, ये सारे तथ्य हम आपके सामने लेकर आएंगे, तो बने रहिए हमारे साथ। और जिन लोगों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाले नौ नौ ज्योतिर्लिंगों के बारे में आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग में भस्म आरती बहुत ही प्रसिद्ध है और ये बड़ी संख्या में भक्तों और पर्यटकों को आकर्षित करती है। ये भस्म आरती दुनिया को आश्चर्यचकित करने वाली, भोर से पहले की जाने वाली आरती है, जिसमें भगवान के शिवलिंग को भस्म से नहलाया जाता है। भस्म आरती को मंगल आरती का नाम भी दिया गया है, जो हर दिन सुबह जल्दी की जाती है। लेकिन महाशिवरात्रि के दिन shiv को दूल्हे के रूप में सजाया जाता है और साल में एक बार भस्म आरती दिन के समय की जाती है। shiv पुराणों के अनुसार जब माता सती ने यज्ञ में अपनी आहुति दे दी थी तो shiv अपने होश में नहीं थे। उन्होंने सती को हर जगह का दौरा करवाया। जब श्री हरि को shiv के इस रूप का पता चला तो उन्होंने संसार की चिंता करते हुए अपने सुदर्शन चक्र से माता सती के को कई हिस्सों में बांट दिया था और जहाँ जहाँ माता सती के अंग गिरे वहाँ पे शक्तिपीठ स्थापित हो गए। भगवान shiv को लगा कि वो माता सती को हमेशा के लिए खो ना दें, इसलिए उन्होंने shiv की भस्म अपने शरीर में लगा ली। ऐसा माना जाता है कि भगवान shiv को जगाने के लिए भस्म आरती की जाती है और इसीलिए ये आरती सुबह चार बजे होती है। आज ये आरती कपिला गाय के गोबर के उपलों से शमी, पीपल, पलाशवाद, अलमतास और बियर की लकड़ी से जलाकर भस्म का इस्तेमाल किया जाता है। ऐसा माना जाता है कि पहले शमशान की भस्म आरती के लिए प्रयोग की जाती थी। भस्म आरती गाय के गोबर या लकड़ी से बनी पवित्र राख से की जाती है और अंत और मृत्यु का ये प्रतीक है। एक नश्वर प्राणी मृत्यु के बाद राख में तब्दील हो जाता है और लिंग को राख से लेप करने की रस्म परमात्मा के प्रति समर्पण का प्रतीक है। Mahakal मंदिर के पुजारियों के मुताबिक भस्म आरती के दौरान Mahakal shiv रूप से शंकर के रूप में आते हैं, यानी निराकार से साकार रूप में प्रवेश करते हैं। इसीलिए महिलाओं को घूंघट के लिए कहा जाता है। Mahakal की भस्म आरती के दौरान महिलाएँ दर्शन नहीं कर सकती। इस दौरान भगवान को भस्म रमाई जाती है। जैसे स्नान करते हुए किसी को नहीं देखा जा सकता, वैसे ही महिलाओं को shiv के वस्त्र बदलते समय या Mahakal को निराकार से साकार रूप में आते हुए नहीं देखा जा सकता। इसी वजह से कुछ मिनटों के लिए महिलाओं को घूंघट निकालने के लिए कहा जाता है। ज्योतिर्लिंग महाकालेश्वर तीसरा ज्योतिर्लिंग स्थान में आता है। ये अवंतिका नगरी, जो कि अब ujjan नगरी के नाम से जाना जाती है, में ये भस्म आरती की जाती है और ये हर सुबह चार से लेकर ग्यारह बजे तक Mahakal ज्योतिर्लिंग भक्तों के लिए दर्शन के लिए खुले रहते हैं। मान्यताओं के अनुसार ujjan के राजा केवल Mahakal हैं, इसीलिए आज भी ujjan को लेकर ये मान्यता है कि यदि कोई वर्तमान राजा रूपी नेता अर्थात प्रधानमंत्री या जनप्रतिनिधि ujjan शहर की सीमा के भीतर रात बिताने की हिम्मत करता है तो उसे इस अपराध का दंड भुगतना पड़ता है।
महाकालेश्वर मंदिर भारत के मध्य प्रदेश के ऐतिहासिक शहर उज्जैन में स्थित है, जो कि पवित्र नदी शिप्रा के तट पर है। पुराणों के अनुसार ये प्रजापिता ब्रह्मा ने बनाया था। ऐसा माना जाता है कि छठी शताब्दी में उज्जैन के राजा कुमार सेन ने इसे बनवाया था। बारहवीं शताब्दी में राजा उदयादित्य और राजा निर्वन वर्मा के अधीन इनका पुनर्निर्माण किया गया था। इसके बाद पेशवर वजीरा राव प्रथम ने अठारहवीं शताब्दी में मंदिर का फिर से निर्माण करवाया। ऐसा माना जाता है कि उज्जैन के राजा चंद्रसेन भगवान शिव के बहुत बड़े भक्त थे और उन पर दुशासन नामक राक्षस ने हमला कर दिया था, तो उसे बचाने के लिए भगवान शिव ने उस राक्षस का वध किया और उज्जैन में ज्योतिर्लिंग के रूप में वहीं पे स्थापित हो गए। उज्जैन को ग्रंथों में स्वर्ग बताने का एक प्रमुख वजह श्री गणेश जी की तीनों रूप में उपस्थिति है। उज्जैन में गणपति जी की चिंतामन, मगधामन और इच्छामन तीनों रूप में विराजमान है। महाकालेश्वर मंदिर का निर्माण मराठा, भूमिजा और चालुक्य राजाओं ने करवाया था। इसे पांच स्तर हैं, जिसमें से एक भूमिगत है। यहाँ भगवान शिव की पत्नी देवी पार्वती उत्तर में, उनके पुत्र गणेश पश्चिम में और कार्तिकेय पूर्व में और उनकी सवारी नंदी दक्षिण में विराजमान है। महाकालेश्वर लिंग के ऊपर दूसरी मंजिल पर ओंकारेश्वर लिंग है। मंदिर की तीसरी मंजिल पर नागचंद्रेश्वर की एक छवि स्थापित है, जिसमें भगवान शिव और पार्वती दस फन वाले सांप पर बैठे हैं और अन्य मूर्तियों से घिरे हुए हैं। नागचंद्रेश्वर मंदिर उज्जैन के विश्व प्रसिद्ध महाकालेश्वर मंदिर की तीसरी मंजिल पर स्थित है। ये मंदिर लगभग ग्यारहवीं शताब्दी में बनाया गया था। ये मंदिर हर साल सिर्फ 24 घंटे यानी एक दिन के लिए खोला जाता है, वो भी नाग पंचमी के पर्व पर।
महाकालेश्वर मंदिर परिसर के नीचे सुरंगों और कक्षों का एक विशाल और जटिल नेटवर्क है, जो वर्षों से खोजा गया है। माना जाता है कि इसमें कुछ सुरंगें उज्जैन के अन्य धार्मिक स्थलों की ओर जाती हैं। उज्जैन कुंभ मेले की मेज़बानी करता है, जो दुनिया के सबसे धार्मिक समारोह में से एक है, जो 12 वर्ष में एक बार होता है और जिसमें लाखों भक्त आते हैं, जो शिप्रा नदी में डुबकी लगाते हैं और ऐसी आस्था है कि यहाँ डुबकी लगाने से पापों का प्रायश्चित किया जाता है। इसे त्रिवेणी संगम भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ शिप्रा नदी खान नदी से आके मिलती है। इसके अलावा महाकालेश्वर मंदिर को 2010 में यूनेस्को ने विश्व धरोहर स्थल की सूची में शामिल किया है। आशा करते हैं आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर पसंद आया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाले नौ और शिवलिंगों के बारे में आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा, ताकि हम अगले वीडियो में और भी इम्प्रूव करके आप तक।